आज का दिन है खास क्योंकि आज आ रहे हैं हर्याणा और जमू कश्मीर विधान सभा चुनाव के परिणाम जमू कश्मीर और हर्याणा दोनों ही जगों पर वोट की गिंती सुबह आठ वजेशे शुरू होगी और मतगणना के लिए सुरक्षा के पुखता इंतजाम तमाम जो मतगणना केंद्र है वहाँ पर किये गए हैं जमू कश्मीर में तीन चर्णों में विधान सभा चुनाव 90 सीटों के लिए संपन हुए तो वही हरियाना की अगर मैं बात करूँ तो एक ही चड़ में सभी 90 सीटों पर पर परणाम आज सामने आएंगे और चुनाव 5 अक्टूबर को संपन हुए सुबह आठ बजे से वोटों की गिंती जो है वो शुरू होगी काउंटिंग सेंटर से हर अपडेट इंडिया न्यूस सबसे पहले आप तक पहुचाएगा हमारे तमाम सयोगी तमाम काउंटिंग सेंटर्स पर मौझूद हैं कौन से हाई प्रोफाइल मिदवार कहा से किस सीट पर क्या स्थिती है उनकी हर अपडेट सबसे पहले इंडिया न्यूस पर आपको मिल हुचुचा करेंगे राजनितिक विशलेशकों के साथ हम मंत्रुना करेंगे कि आखर ये चुनाप परिणाम जो है वो किस तरफ इषारा करते हैं और साथ इसाथ तमाम सयोगी इंडिया न्यूस के जमुकश्मीर और हरयाना में तमाम मतघणञा केंद्र पर तमाम दिगजो के घरों पर तमाम पार्टियों के मुख्याले पर मौजूद रहेंगे और वहां से हर तस्वीर हर अफडेट सबसे पहले आपको इंडिया निउस पर हम दिखाएंगे क्योंकि लगातार बड़ी कवरेज इंडिया निउस ने जमू कश्मीर और हर्याना विधान सबाचुनाब दोनों की की है तमाम सयोगियों ने हमारे नब्स टटोला है ग्राउंड पर उतर कर क्या कुछ मुद्दे रहे और उन मुद्दों को ध्यान में रखते हुए जब हर्याना और जमू कश्मीर दोनों ही राजियों की जनता ने मद्दान किया तो जब EVM में प्रत्याशियों की किस्मत का फैसला कैद हो चुका है तो आज उन EVM की जब ताले खुलेंगे तब परिडाम सामने आएंगे आपको बता दे कि दोनों ही राजियों में जो चुनाव हैं वो संपन हुए हैं और आज दोनों ही राजियों के परिणाम एक साथ गोशित किये जा रहे हैं हर्याना और जम्मू कश्मीर यानि दोनों ही जगे 90-90 विधान सभा सीटों के लिए मद्दान हुआ था जम्मू कश्मीर में 3 फेज 18 सितंबर 25 सितंबर और 1 अक्टूबर को वोटिंग हुई थी तो वहीं हर्याना में सिर्फ एक फेज यानि कि 5 अक्टूबर को मद्दान हुआ था हर्याना में जहां पिछले 10 साल से बीजेपी की सरकार थी तो वहीं जम्मू कश्मीर में 10 साल बाद विधान सभा चुनाव हुए है हर्याना के 22 जिलों में 90 विधान सभा शेत्रों में 93 मतगणना केंदर जो है वो बनाए गए है 90 मतगणना परवेक्षकों की निक्ती हुई है 66.96 परसेंट वोटिंग जो है वो देखी गई चुनाव के दोरान और 20,632 वोटिंग सेंटर्स पर वोटिंग की प्रक्रिया जो है वो संपन हुई जम्मू कश्मीर के अगर मैं बात करूँ 90 सीटों वाली इसे विधान सभा में 43 सीटे जम्मू संभाग से तो वही 47 सीटे कश्मीर से है पहले चुनाव 18 सितंबर को 24 सीटों पर हुआ जिसमें 61.38 प्रतिशत मतदान हुआ दूसरे चरण के मतदान में 26 सीटों पर 57.31 प्रतिशत वोटिंग हुई तीसरे फेज में 1 अक्टूबर को 40 सीटों पर 69.69 प्रतिशत मतदान जो होता हुआ नजर आया 69.37 प्रतिशत पुरुष मतदाताओं ने जम्मू कश्मीर में मतदान किया 70.02 प्रतिशत आपको बता दू महिला मतदाताओं ने मतदान जम्मू कश्मीर में किया है तैयारियां चुनाबायों की तरफ से पूरी की गई है तमाम जो मतदाना केंद्र है यहाँ पर विवस्थाएं पूरी चाक चौबंद जो हो नजर आती है सबसे पहले डाक मतपत्रों की गिंती जो है वो की जाएगी और इसके 30 मिनट बाद Electronic Voting Machine यानि EVM की गिंती होगी मतदाना के प्रतेक दौर की सटीक जानकारी समय पर जो है वो इंडिया निउस आप तक पहुचाएगा मतगणना के दौरान उमिदवारों उनके अधिकरित प्रतिनिधियों Returning Officer और चुनाव आयोक के परवेक्षकों की मौजूदगी में Strong Room खोले जाएंगे और वीडियो रिकॉर्डिंग की जाएगी साथी मतगणना केंदरों के अंदर मुबाइल फोन ले जाने की अनुमती नहीं होगी बात अगर हर्याणा की करे तो यहाँ विदान सभा की 90 सीटे हैं सूबे की इन सीटों पर 1031 उमिदवार चुनावी मैदान में थे जिनमें 930 पुरुष और 101 महिलाएं शामिल हैं हर्याणा की सभी सीटों पर एक ही चल्ण में 5 अक्टूबर को वोट डाले गए थे चुनावायो की और से जारी अंतिम आकरों में 66.96% से जादा मतदाताओं ने अपने मताधिकार का उप्योग किया मतगणना के लिए हर्याणा में 20,632 मतदान केंदर बनाए गए थे जिनमें से 13,500 बूत ग्रामीन और 7,132 बूत शहरी इलाके में थे तो वहीं हर्याणा चुनाव के अगर मैं बात करूँ तो आम आदनी पार्टी अकेले ही चुनावी मैदान में उतरिये जबकि कॉंग्रेस ने माकपा और बीजेपी ने गोपाल कांडा की हर्याणा लोखेत पार्टी के साथ गडबंधन कर चुनाव लड़ा है कॉंग्रेस ने नामांकन के अंतिम पलों में भिवानी सीट माकपा के लिए छोड़ दी थी बीजेपी ने भी होलपा के लिए एक सीट छोड़ी है कांडा की सीट जो है वहीं दुश्यन चोट्राला की जननायक जनता पार्टी और एडवोकेट चंदरशेकर की आजाद समाज पार्टी के बीच गडबंधन है बीजेपी ने 70 सीटों पर उमिदवार उटा रहे है तो वहीं आजात समाद पार्टी ने 20 विधान सभा सीटों पर उमिदवार उता रहे है तो वहीं INLD मायावती के अगवाई वाली बहुदन समाज पार्टी के साथ गडबंधन में चुनाव लड़ रही है तो हर्याणा में बीजेपी 36.5 पीजदी वोट शेर के साथ 40 सीट जीत कर सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभरी थी कॉंग्रेस 28.1 पीजदी वोट शेर के साथ 31 सीटे जीत कर दूसरे नमबर पर थी तीसरे नमबर की पार्टी रही जेजेपी ने 14.8 फीज़दी वोट शेयर के साथ 10 सीटे जीती एक सीट और अन्य के जो वोट शेयर की अगर मैं बात करो तो 18.2 फीज़दी था और 8 सीटे अन्य जो है वो जीतने में सफल हुए थे